तेजस्वी ने कहा, रोज़गार का वादा अगर किया तो रोज़गार का वादा पूरा भी हमने किया है। देश की जनता के समक्ष जो रोज़गार हमने दिया, क्या उस रोज़गार को बिहार की जनता भुला सकती है? नीतीश कुमार भले ही हमें भले ही कुछ कहें, लेकिन वो हमारे गर्जीवन हैं और आदरणीय हैं, इसलिए उन्हें सोचना चाहिए था। चिराग पासवान काराकाट पहुँचे, जहाँ उनके ताकत के तौर पर युवाओं का जनसैलाब उमड़ा और युवाओं ने अपनी ताकत के तौर पर चिराग पासवान को जियां बड़ी मज़बूत ताकत दिखाई। इस दौरान खबर सामने आ रही है कि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में क्या होगा। मध्य प्रदेश में जहाँ एक नई ताकत के साथ, एक नई शुरुआत के साथ स्पष्ट तौर पर सरकारें बनती हुई दिखाई दे रही है, जी हाँ, वहीं इस बार आरजेडी का परचम बिहार से लहरता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी आरजेडी के परचम को लहराने की तैयारी भी शुरू की गई है। सबसे बड़ी जानकारी और मज़बूत प्रयास तो देश में इस वक्त सामने आई है कि लगातार प्रयासों के बीच में आज एनसीपी प्रमुख शरद पवार और ऐसे तमाम बड़े नेताओं ने अपनी ताकत के बदौलत बीजेपी की सरकार बनाने में स्थितियों को गंभीर कर दिया है। मुकेश सहनी ने साफ़ स्पष्ट कर दिया है कि लोकसभा के चुनाव में इस बार हमारी ताकत देखने को मिलेगी और हम बड़े ही प्यार से कह सकते हैं कि देश में ऐतिहासिक जीत हम करने जा रहे हैं। हीट वेव गर्मी के कारण लगातार लोगों की बढ़ती परेशानियाँ, लगातार लोगों की बढ़ती संकट सामने आई है और इससे निपटने की लगातार तैयारी भी चल रही है। सबसे बड़ी खबर तो अखिलेश यादव ने दी है। लोकसभा के चुनाव में अखिलेश यादव का जलवा बरकरार है। अखिलेश यादव ने लोकसभा के चुनाव में अपनी ताकत के बदौलत उत्तर प्रदेश में कई सीटों को जीतने का वादा किया। सबसे बड़ी खबर तो किसानों की है, मजदूरों की है, जहाँ देश में किसानों ने कहा कि एमएसपी पर फिक्स कानून जैसी चीजें सरकार नहीं देती है और वादे दुनिया भर की की जाती है। सबसे बड़ी खबर तो सामने निकल कर के आ रही है कि लगातार देश में डीजल और पेट्रोल की कीमत बढ़ती चली जा रही है, महँगाई का मार लगातार चल बढ़ता बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन इन पर कोई बातें नहीं हो रही है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि अगर आप भी इंटरनेट का उपयोग करते हैं तो ऐसे में आपको सावधान हो जाना चाहिए, साइबर क्राइम की घटनाओं से सावधान रहना चाहिए। कई चीज़ें स्पष्ट तौर पर यह बता रही है कि आज किस तरीके से साइबर की घटनाएँ बढ़ रही है। ऐसे में दोस्तों बात करें कि स्कूटी वितरण योजना को लेकर के सरकार की एक अहम योजना है, एक अहम जानकारी है और स्कूटी वितरण योजना सरकार चला रही है। इंडियन रेलवे की कई ट्रेनें लेट हुई तो सरकार पर व्यंग कसते हुए कुछ पैसेंजर ने तस्वीरों को साझा करते हुए लिखा कि देश की सरकारें अपनी ट्रेनों को सही समय से क्यों ना चला पा रही है। सबसे बड़ी खबर तो यह है कि देश में आज लोगों की गरीबी से निकालने के लिए सरकार बड़ी बड़ी योजना चलाती है, जिसमें मुख्य तौर पर राशन कार्ड भी है। लेकिन उसके बावजूद भी इस बार जनता ने बड़े ही समझदारी के साथ उन मुद्दों पर वोट ना करते हुए मोदी और शाह को यह बता दिया है कि इस बार कुछ तो बड़ा होने जा रहा है। साथ ही साथ बात करेंगे किस तरीके से देश में एक बड़ी अपील जो है उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने किया। उत्तर प्रदेश में अपने जलवे को मजबूत बनाने का प्रयास भी किया है। लेकिन सबसे बड़ी खबर तेलंगाना से सामने आई, जहां लोकसभा के चुनाव में तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर ने अपनी बड़ी ही मजबूत ताकतों के बदौलत ऐतिहासिक जीत के तरफ एक नया मजबूत प्रयास किया। सबसे बड़ी खबर और जानकारी स्पष्ट तौर पर सामने आ रही है। ये खबर कुछ और नहीं, ये खबर देश की जनता के लिए है, देश के लोगों के लिए है। ऐसे में ये स्पष्ट समझ लीजिए कि आज भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की इस लड़ाई में देश की जनता ने अपने वोटों के प्रतिशत के अनुसार आकलन तेज कर लिया है। काराकाट में जेडीयू के भी प्रत्याशी पहुंचे और उन्होंने कहा कि इस बार हम सभी की सरकार बनेगी और जेडीयू में लगातार ताकतों का बड़ा हुजूम दिखाने का प्रयास किया गया। सबसे बड़ी खबर तो यह है कि देश में बिजली व्यवस्थाओं को एक सही और मजबूत चीज़ें ना मिलने से आज देश में बिजली की व्यवस्थाएं लगातार अपने तौर पर गलत होती दिखाई दे रही है। एकनाथ शिंदे के सामने बड़ा मुसीबत का पहाड़ है। महाराष्ट्र में कैसे रोकें उद्धव ठाकरे को? उद्धव ठाकरे तो दिलों में बसते हैं। पार्टी को तोड़े जाने के पास उनके पास इमोशनल वोटों की बड़ी कनेक्टिविटी भी है और इस बदौलत वो बड़ी सफलता हासिल कर रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के सामने भी लगातार मुसीबतों का एक बड़ा पहाड़ है, जो लगातार वो कोशिश कर रहे हैं, वो अपने मजबूत प्रयास भी कर रहे हैं। लेकिन पावर स्टार पवन सिंह ने जी हाँ निर्दलीय होकर के इस वक्त काराकाट में सारे बड़े दिग्गज हस्तियों को उतार दिया है और ये अपने आप में बड़ी बात होती है। आखिर मनोज तिवारी काराकाट की जनता और पवन सिंह पर बिना कुछ बोले हुए वो शांति वाले रास्ते के तरफ क्यों बढ़ते चले जा रहे हैं, ये सवाल है दोस्तों। सबसे बड़ी खबर और जानकारी एक ना आपको बता दें कि निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर हिना साहब ने रहते हुए जो जानकारी दी ये भी स्पष्ट रहा और हिना साहब लगातार लड़ने का चुनाव निर्णय ली। और ऐसे में दोस्तों ये बात स्पष्ट है कि देश की जनता के समक्ष, देश की मजबूती के समक्ष आज राहुल गांधी की रणनीति और बदलती तस्वीरें सामने आ रही है। आम आदमी पार्टी के बड़े नेता अरविंद केजरीवाल ने कहा, हम सभी जानते हैं इस बार सरकार बदल रही है और सिस्टम भी बदल रहा है। ऐसे में देश में एक सत्ता मजबूती की होने जा रही है। दोस्तों बात करें कन्हैया कुमार की, तो लोकसभा चुनाव में कन्हैया कुमार भी अपने ताकतों के बदौलत मोहब्बत की इस लड़ाई में संदेश देते नजर आ रहे हैं और इस लड़ाई को जीतते नजर आ रहे हैं। दोस्तों इन सभी खबरों के बीच में सबसे बड़ी जानकारी यह है कि राहुल गांधी और तेजस्वी यादव एक बड़ी ही मजबूत प्लानिंग के साथ कांग्रेस और आरजेडी की ताकत जी हाँ बिहार में बढ़ाते नजर आए। आरजेडी ने साफ तौर पर स्पष्ट कर दिया है कि इस बार हमारे सांसदों की संख्या बड़े मात्रा में बढ़ रही है। आरजेडी के बड़े नेता तेजस्वी यादव ने लोकसभा के चुनाव में जीत की उम्मीद भी लगा दी है। इधर जीत की हैट्रिक से साफ तौर पर तेजस्वी यादव ने राजद के परिवार में वोटों की संख्याओं की वृद्धि पर बड़ा मजबूत प्रहार किया और उन्होंने कहा कि देश की जनता के लिए ये बड़ा ही ज़रूरी था। हालाँकि इस वक्त लगातार प्रयास के बीच में एक बड़ी ही मजबूत ताकत बने रहे आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव, जो कई जगहों पर आज उनके समर्थन में वोटों की संख्या की बड़ी हुजूम दिखाई देती नजर आई। हालाँकि आप क्या सोचते हैं, राय जरूर बताइएगा। दोस्तों, ये तो बात स्पष्ट तौर पर आप भी जानते हैं कि ईवीएम मशीनों का जी हाँ हमेशा सवालों में घिरे रहना, ईवीएम मशीनों पर सवाल होना लाजमी है। लेकिन इस बार शायद ईवीएम मशीनों पर सवाल इसलिए भी नहीं क्योंकि विपक्ष के पास पिछले चुनाव के मुताबिक अधिकतम सीटें जीतने की उम्मीद है और इसी बदौलत वो समझ भी पा रहे हैं कि शायद इस बार तो कुछ बड़ा होने जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, ये बात स्पष्ट है कि कई बड़े दिग्गज हस्तियों का किस्मत ईवीएम में कैद हो चुका है और कई बड़े दिग्गज हस्तियाँ इस ईवीएम में कैद किस्मत को लेकर के वो लगातार अपने मजबूती को बनाते नजर आ रहे हैं। देश में सजते धजते एक नई सरकार को बनाते और एक मजबूत प्रयासों के तौर पर गुणागणित मिलाते देश की जनता के समक्ष अपनी मजबूतियों को बरकरार करते राजनीतिक दलों के बड़े सितारों ने भी अपने नामों को इस वक्त बुलंद कर दिया है। लोकसभा के चुनाव में बड़ी बड़ी ताकतें और बड़ा ही मोहब्बत ही संदेश इस वक्त भिगोई जा रही है या दिखाई देती नजर आ रही है। सबसे बड़ी खबर तो यह है दोस्तों कि इस वक्त जी हाँ राशन कार्ड धारकों के लिए सरकार लगातार बड़ी बड़ी योजना चला रही है, लेकिन उसके बावजूद भी इस बार राशन पर और किरासन पर वोट नहीं हुआ है। ये एक सही आकलन है कि राशन पर वोट नहीं हुआ है। ना सिर्फ राशन पर वोट इस बार नहीं हुआ, बल्कि वोटों की संख्या देश के अंदर शिक्षित और शिक्षा व्यवस्था देश में बहुत ही मजबूत सरकार और व्यवस्थित सरकार बनाने के लिए की गई है। रोजगार के नाम पर वोट दिए गए हैं और ये बात स्पष्ट है कि कई जगहों पर बीजेपी को क्षेत्रीय पार्टियाँ जो इंडिया अलायंस में सम्मिलित रही उन्होंने दिया और इसी वजह से एक गुणागणित और मजबूत आंकड़े भी निकलते हुए दिखाई दिए। लोकसभा के चुनाव में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से लेकर के कई बड़े दिग्गज हस्तियाँ हैं जिन्होंने अपने प्रयासों के तौर पर आने वाले भविष्य के सितारों को तय किया और एक मजबूत प्रयास के साथ देश की नई क्रांति को मजबूत किया।
सबसे बड़ी खबर तो यह है कि मुकेश सहनी लोकसभा के चुनाव में अपनी बेहतर ताकत की उम्मीद दिखाई दे रहे हैं। मुकेश सहनी तो लगातार बिहार के तीन सीटों पर तेजस्वी यादव के साथ जनसभाओं को संबोधित करते नजर आए, लेकिन मुकेश सहनी जी हाँ ये तीनों सीटों को हारते भी नजर आ रहे हैं। इस बातों में उतनी सच्चाई है जितनी सच्चाई हमने कई बार स्पष्ट तौर पर आपको दी है। निष्पक्ष तरीके से हमने बताई है कि आखिर चुनाव में हार का माहौल मुकेश सहनी के लिए क्यों बना, क्योंकि कुछ ऐसी सीटें थी सेंसिटिव जहां पर मुकेश सहनी चुनाव हार ही सकते थे। ऐसे में चुनाव हारने का ये जो दौरा है वहीं से शुरू हुआ। लगातार मुकेश सहनी अपने प्रयासों में लगे रहे, लेकिन उसके बावजूद कोई बड़ा असर दिखाई नहीं दिया और उनके वोटों में गिरावट दर्ज की जाती रही। ये लोकसभा के चुनाव का वो सर्वे था जो लगातार मुकेश सहनी को तीनों सीटों पर हार का सामना करने पर मजबूर कर रहा था। और देखने दोस्तों, बहुत बड़ी खबर है कि उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव बड़ा आंकड़ा लेकर के आने वाले हैं और बहुत बड़ी एक बड़ी मजबूत ताकत भी लेकर आने वाले हैं और इन्हीं मजबूत ताकतों के बदौलत वो अपनी सत्ता और पावर का एक सही इस्तेमाल के साथ, जी हाँ, इस बार जी हाँ उनके निर्णय का बड़ा ही साफ तौर पर संदेश मिल रहा है। उनके निर्णय जो उन्होंने लिया, उनके निर्णय जिस निर्णय के बदौलत ये माना जा रहा है कि देश में बीजेपी को बड़ा हार कुछ जगहों पर मिलेगा, जिसमें साफ तौर पर उत्तर प्रदेश भी शामिल है। तो इन जगहों पर जो हार का दौरा है वो एक बड़ा आंकड़ा बढ़ता नजर आ रहा है। हालांकि दोस्तों, ये देश के आंकड़े, ये देश की मजबूती, ये देश के गुणागणित कुछ तो नया व्यक्त कर रहे हैं, कुछ तो नया बता रहे हैं, जिसकी उम्मीद हम सबों को कर पाना बड़ा मुश्किल है। लेकिन इस पर लगातार आपकी अपनी क्या राय है कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।